नमस्कार किसान भाइयों, best Gyan point B channel पर आपका स्वागत है। किसान भाइयों, आज की वीडियो में बताने जा रहे हैं Adama कंपनी के बहुत ही बढ़िया प्रोडक्ट एजिल खरपतवार नाशक के बारे में। जी हाँ किसान भाइयों, इसका उपयोग आप कौन-कौन सी फसल में कर सकते हैं, इसका डोज क्या है और छिड़काव का क्या समय है, सब कुछ बताएंगे। लेकिन जो किसान भाई चैनल पर पहली बार आए हैं, वीडियो के नीचे दी गई लाल कलर की बटन को दबा दें व बगल की बेल आइकन घंटी को बजा दें, जिससे आपको हमारी खेती संबंधित नई-नई वीडियो समय-समय पर मिलती रहे। तो सबसे पहले जान लेते हैं एजिल के टेक्निकल के बारे में। तो जो इसमें टेक्निकल रहता है वह है प्रोपाक्यूजाफॉप दस प्रतिशत ई फॉर्म में आता है। अब जान लेते हैं एजिल क्या है। तो एजिल वार्षिक और बारहमासी घास के नियंत्रण के लिए उपयोग किया जाता है। एजिल का उपयोग कई व्यापक फसलें जैसे गन्ना, तिलहन, सोयाबीन, सब्जियां, फलों के लिए खरपतवार नियंत्रण के लिए उपयोग किया जाता है। जब चारा दो से चार पत्ती का हो जाए तो इसके छिड़काव से सर्वोत्तम परिणाम प्राप्त होते हैं। एजिल एक सिस्टमेटिक हर्बिसाइड है जो कि पत्तियों द्वारा जल्दी अवशोषित हो जाता है और पत्तों से लेकर अंकुरण होने तक के खरपतवार को जड़ों से मारता है। इसकी प्रमुख विशेषता यह है कि एजिल का छिड़काव करने से एक घंटे के बाद यदि बारिश भी होती है तो चारे पर इसका पूरा असर रहता है। एजिल पर्यावरण के लिए सुरक्षित है। इसका उपयोग आप मुख्य रूप से सोयाबीन, मूंग, प्याज के लिए उपयोग कर सकते हैं। अब हम बताने जा रहे हैं कौन-कौन से चारे को यह मारता है। तो यह मुख्य रूप से सावा, चिनियारी, सुनहरी घास को मारता है। अब बात करते हैं सोयाबीन में इसका क्या डोज होना चाहिए। तो सोयाबीन में इसका डोज 200 से 300 एम एल प्रति एकड़ जाना चाहिए। वहीं प्याज की बात करते हैं तो प्याज में इसका डोज 250 एम एल प्रति एकड़ जाना चाहिए। वहीं मूंग में बात करते हैं तो मूंग में इसका डोज 300 से 400 एम एल प्रति एकड़ जाना चाहिए। अब बात करते हैं किस स्थिति में इसका छिड़काव करना है। तो जब चारा आपकी फसल में दो से चार पत्ती का हो जाए तब आप एजिल का उपयोग कर सकते हैं। एजिल का उपयोग करने के लिए आपके खेत में पर्याप्त नमी का होना बहुत आवश्यक है, क्योंकि नमी जितनी होगी उतना अच्छा रिजल्ट आपको प्राप्त होगा। वहीं इसके पैकिंग साइज़ की बात करें तो आपको बाज़ार में 100 एम एल, ढाई सौ एम एल, पाँच सौ एम एल और एक लीटर के पैक में उपलब्ध हो जाएगा। तो किसान भाइयों, कैसी लगी जानकारी? यदि अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए, जिससे दूसरे किसान भाइयों को इससे लाभ मिले। कोई सुझाव हो तो कमेंट ज़रूर दीजिए। धन्यवाद।